DivyaYoga Ashram की तरफ से मुंबई के निकट वज्रेश्वरी में मां पीताम्बरा देवी यानी माता बगलामुखी मंदिर का निर्माण होने जा रहा है। आपसे सहयोग की अपेक्षा करते हैं। अगर आप सहयोग करना चाहते हैं, मदद करना चाहते हैं तो आप बैंक ट्रांसफर, पेटीएम या यूपीआई के द्वारा दान दे सकते हैं और यह दान इनकम टैक्स की आयकर धारा एटीजी के अंतर्गत टैक्स में छूट का लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा इसके बारे में जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा मुंबई के निकट वज्रेश्वरी में दो दिन का दिव्य Aghor Lakshmi sadhana शिविर संपन्न होने जा रहा है। इसमें पहली बार पांच लाख मंत्र का विशिष्ट अनुष्ठान होगा। इस साधना शिविर में भाग लेकर आप अपनी सभी प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं, फिर चाहे वो व्यापार की समस्या हो, नौकरी की समस्या हो, कर्ज की समस्या हो। इस साधना के द्वारा सुख समृद्धि प्राप्त कर अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। अगर आप इस साधना को प्रत्यक्ष आकर सीखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से इस साधना में भाग लेने के लिए फॉर्म भर सकते हैं।
नमस्कार, DivyaYoga Ashram की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम द्रां beej mantra की चर्चा करेंगे। द्रां beej mantra भगवान दत्तात्रेय का beej mantra माना जाता है। ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों की शक्तियां इस beej mantra में समाहित होती हैं, इसलिए धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष इनकी प्राप्ति होती है। आज के इस भौतिक युग में मनुष्य की बहुत सी प्रकार की मनोकामनाएं होती हैं और यह स्वाभाविक भी है कि हम कितना भी धर्म कर्म की बात कर लें, भौतिक सुख को इग्नोर नहीं किया जा सकता, उसे भूला नहीं जा सकता, मोह माया से बचा नहीं जा सकता। आज के युग में इंसान की जो पहली जरूरत है वो भौतिक सुख है। वो चाहता है कि उसकी आर्थिक समस्याएं दूर हों, उसकी मनोकामना पूर्ण हो, धन से संबंधित सभी प्रकार की उसकी मनोकामना पूर्ण हो। वह अपने जीवन में पारिवारिक सुख शांति भी देखना चाहता है, वह अपने जीवन में आध्यात्मिक उन्नति को भी देखना चाहता है, वह अपने जीवन में ऐसी अवस्था को जीना चाहता है जिसमें कोई शत्रु न हो, सब उसके मित्र हो। वह अपने जीवन में सुखी दाम्पत्य जीवन को जीना चाहता है। वो चाहता है कि उसका विवाहित जीवन सुख में रहे।
उसकी ख्वाहिश उसकी संतान हमेशा योग्य रहे। इसलिए हर व्यक्ति की हर तरह की मनोकामना एक साथ में पूरी नहीं होती। लेकिन द्रां beej mantra की चर्चा हम इसीलिए कर रहे हैं कि इस beej mantra का अभ्यास करने से आपकी सभी प्रकार की मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। यही नहीं, आध्यात्मिक क्षेत्र में आपकी उन्नति बहुत तेजी से बढ़ती है, क्योंकि भगवान दत्तात्रेय की जो लोग साधना करते हैं उनके जीवन में साधना से संबंधित सभी प्रकार के जो विघ्न हैं, जो अड़चने हैं, वो धीरे धीरे समाप्त होनी शुरू हो जाती है। ऐसे लोग साबर विद्या के बहुत ही बड़े प्रकांड उपासक माने जाते हैं। साबर साधनाएं बहुत जल्दी उनको सिद्ध होने लगती हैं। मंत्रों की अलग अलग पद्धतियां हैं, उनमें से साबर पद्धति जो है बहुत ही आसान पद्धति मानी जाती है। इस पद्धति के द्वारा वो अपनी सभी प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। यही नहीं, आपके जीवन में आने वाली कठिनाइयां, निर्धनता, दुख, तकलीफें इस साधना के दम पर, इस साधना के अभ्यास से दूर होनी शुरू हो जाती है। साथ में आपका व्यापार, व्यापार से संबंधित कोई कार्य है तो उसमें आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाती है। तो आइए जानते हैं द्रां beej mantra का अभ्यास कैसे करें। ढीले ढाले वस्त्र पहनकर किसी भी शांत कमरे में बैठ जाएं। अगर आप जमीन पर नहीं बैठ सकते तो किसी कुर्सी पर या सोफे पर लाल कपड़ा बिछा लें और बैठ जाएं। अपने सामने भगवान दत्तात्रेय की फोटो रखें और अपने दोनों आंखों के बीच में पिंच करके भगवान दत्तात्रेय का beej mantra द्राम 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 द्राम, सिर्फ इस beej mantra की सिर्फ इस beej mantra का जाप करें। द्राम को दो तरीके से बोला जा सकता है। आप द्रांग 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 बोल सकते हैं, द्राम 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 भी बोल सकते हैं। मैं आपको बताता हूं। ये देखिए आपको दिख रहा है, ये देखिए आपको दिख रहा है। आप द्राम लिखें, द्राम बोलें या द्रा के ऊपर बिंदी लगाएं तो ये द्रांग हो जाता है, या द्रा लिखने के बाद म लिखें फिर आधा म हो जाएगा द्राम, जिसको हम इंग्लिश में लिखेंगे D R A double M द्राम। तो या द्रांग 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 बोलें या द्राम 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 बोलें। आप इस तरीके से अगर मंत्र का जाप करते हैं तो आपकी सभी प्रकार की इच्छाएं पूर्ण होती हैं। इस मंत्र को किसी भी सोमवार से, किसी भी एकादशी से, मंत्र का जाप आप कर सकते हैं। याद रखें, मंत्र का जाप हमेशा सूरज डूबने के बाद ही करें। और यह मंत्र जो है आपको इक्कीस माला यानी द्राम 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 इस beej mantra का इक्कीस माला रोज आपको जाप करना है। और यह मंत्र सिर्फ तीन दिन का होता है, सिर्फ तीन दिन की यह साधना है। और इस तीन दिन की साधना को आप आसानी से कर सकते हैं। अगर इक्कीस माला आप करना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा तीस से चालीस मिनट में इस मंत्र का जाप समाप्त हो जाएगा। तीन दिन के बाद चौथे दिन किसी को फल या फ्रूट का दान कर दें, कुंवारी कन्या को भोजन कराएं तो बहुत शुभ है। पैसे दान न करें, कुंवारी कन्या का तो दान कर सकते हैं आप, लेकिन किसी दूसरे को आप फल फ्रूट ही दान करें, पैसे दान न करें। पैसे दान करना है तो मंदिर की दान पेटी में आप दान करें। ये करने के बाद आपको ऐसा महसूस होगा कि आपके अंदर सीखने की क्षमता बढ़ गई है, आध्यात्मिक इंप्रूवमेंट बढ़ गया है, मन में अच्छे अच्छे विचार आने शुरू हो जाते हैं। मन की जो खराब जो लत है, खराब बातें हैं, बुरे विचार हैं, बुरे थॉट्स हैं, धीरे धीरे निकलने शुरू हो जाते हैं। अच्छी अच्छी बातें और सकारात्मक बातें और पॉजिटिव बातें आपके मस्तिष्क में आने शुरू हो जाती हैं। कहते हैं ना कि जो आप सोचोगे वही तो बनोगे। अगर हम अपने मन में हमेशा नकारात्मक विचार, नेगेटिव विचार, बुरे विचार बनेंगे तो हम क्या बनेंगे? बुरे ही बनेंगे। लेकिन जब ये विचार हटने शुरू हो जाते हैं, उसकी जगह अलग तरीके के विचार आने शुरू हो जाते हैं, तो विचारों के अनुरूप ही हमारा व्यक्तित्व बनना शुरू हो जाता है। आपके जीवन में अगर तरक्की करना है तो नकारात्मक विचार को निकालकर सकारात्मक विचार को डालना ही होगा। इसमें यह beej mantra आपको बहुत ज्यादा सपोर्ट करता है। अब जानते हैं इस beej mantra के कुछ नियम।
अपनी पूरी श्रद्धा बनाए रखें। इस मंत्र को गृहस्थ सन्यासी कोई भी जप कर सकता है। इस अभ्यास में दीक्षा की जरूरत नहीं होती। इस मंत्र में इस मंत्र से शरीर में अत्यधिक गर्मी पैदा होती है, इसलिए ढीले ढाले वस्त्र पहनकर अभ्यास करें। महिलाओं को सम्मान दें। पति पत्नी अगर इस मंत्र का अभ्यास करें तो दस गुना ज्यादा लाभ मिलेगा। इस अभ्यास से पसीना ज्यादा आना, बार बार बाथरूम जाना, सर्दी जुकाम, इस तरह की समस्याएं हो सकती हैं, लेकिन डरे नहीं। अगर आप नौकरी कर रहे हैं, बेरोजगार हैं, विद्यार्थी हैं या गृहिणी हैं तो इस मंत्र को पूर्व दिशा की तरफ मुंह करके जपना चाहिए। अगर आप व्यापार कर रहे हैं, कला के क्षेत्र में हैं, तो इस मंत्र को पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके जपना चाहिए। अगर आप लॉटरी, सट्टा या शेयर मार्केट से जुड़े हैं या बैंकिंग क्षेत्र, मेडिकल क्षेत्र, होटल के व्यवसाय के क्षेत्र में हैं तो इस मंत्र को उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके जपें। अगर आप जमीन खरीदने बेचने का कार्य करते हैं, खेती का कार्य, लोहा, कोयला, चमड़ा तथा तेल के क्षेत्र में, या कोई ऐसा कार्य करते हैं जिसमें आपको ब्रोकरेज यानी दलाली लेनी पड़ती हो या देनी पड़ती हो, तो इस मंत्र को दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके जपना चाहिए। इस मंत्र का जाप अठारह वर्ष के ऊपर कोई भी स्त्री पुरुष कर सकता है।
याद रखें, जब भी आप कोई अच्छे कार्य की शुरुआत या संकल्प करते हैं तुरंत कोई न कोई अड़चने आनी शुरू हो जाती है, इसलिए प्रबल संकल्प के साथ अभ्यास करें। इस मंत्र का जाप सूर्यास्त के बाद करें तो लाभ ज्यादा मिलेगा। धूम्रपान, मद्यपान, व्यसन, मांसाहार से बचें। ब्रह्मचर्य का पालन करें। मासिक धर्म की समस्या में महिलाएं तीन से पांच दिन का गैप करके फिर इसको आगे कंटिन्यू कर सकती हैं। अभ्यास समाप्त होने के बाद अश्विनी या वज्रोली मुद्रा अवश्य अपनाएं। ये मुद्रा आपको ब्रह्मचर्य का पालन करने में मदद करती है। अश्विनी या वज्रोली मुद्रा क्या है, इसका अभ्यास जानने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आशा है आप अपने जीवन में हमेशा सुखी रहेंगे। धन्यवाद।